नियूस चैनल बनाना और फिर इसे चलाना हमेशा से एक मुश्किल और महंगा तरीन टास्क रहा है लेकिन आज आज आटिफिशल इंटेलिजेंस के इस दोर में ये सब कुछ बहुत आसान हो गया है इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाइ स्टेप नियूस चैनल बनाना और फिर इसे चलाने का तरीका समझाऊँगा तो चलिए AI के समंदर में चलांग लगाते हैं स्टेप नमबर फन अपने गूगल अकाउंट से अपने ब्राउजर को खोलिए राइट साइड पर एवाटार के साइन को क्लिक की जिए और फिर create a channel को क्लिक की जिए यहाँ पर आपको अपने channel का नाम देना पड़ेगा अगर आपके पास कोई नाम है तो यहाँ पर लिखिए लेकिन इसके लिए भी आप chat gpt का इस्तमाल कर सकते हैं आप ChatGPT को खोलिए और यहाँ पर लिखिए I am going to create a new news channel Please suggest some name for my channel ChatGPT आपको कुछ ideas दे देगा लेकिन यह नाम बहुत बड़े हैं आप यहाँ पर दुबारा लिखिए The name should be in two words GPT कुछ नए नाम आपको दुबारा generate कर देगा आप इसमें से कोई भी नाम select कर सकते हैं जैसे मैंने यह पहला नाम select किया है इस नाम को copy कीजिए और अपने channel के channel name में paste कर दीजिए और इसके बाद create button को click कीजिए आपका channel कामियाबी से create हो चुका है मगर अभी कुछ मरहले बाकी हैं अपने channel को professional बनाने के लिए अब इसे customize कीजिए customization पर click कीजिए इसके बाद basic info को click कीजिए यह आपका channel name है और यह आपका user name है आप इसमें तबदीली भी कर सकते हैं और यह channel की description है अब description में क्या लिखें इसके लिए आपको दुबारा chat GPT पर जाना पड़ेगा और यहाँ पर type कीजिए my channel name is insight now या जो भी आपका है and लिखें please write a slogan and YouTube description GPT आपको slogan और description create कर देगा यहाँ से description को copy कीजिए और अपने channel की description में paste कर दीजिए और इसके बाद publish button को hit कर दीजिए अब आपको अपना channel logo बनाना है इसके लिए आपको canva use करना पड़ेगा canva पर log and assign अप करने के बाद यहाँ पर search कीजिए channel logo यहाँ पर आपको blank पर hit करना पड़ेगा यहाँ पर आपको बहुत सारे logo नज़र आएंगे लेकिन आपको news channel का logo तरकार है इसलिए यहाँ पर type कीजिए news logo यहाँ से एक logo को select कीजिए अपने मुन्तखब करदा डिजाइन को अपनी पसंद के मताबिक customize कीजिए editing के बाद इसे download कर लीजिए download करने के बाद अपने वापिस YouTube चैनल पर जाएं और search bar में YouTube banner सर्च कीजिए यहाँ फिर आपको blank select करना पड़ेगा अब यहाँ भी news channel banner को search कीजिए यहाँ पर आपको बहुत सारे design मिल जाएंगे आपको इसमें से जो भी अच्छा लगे उसको select कीजिए और customize कीजिए और फिर इसको भी download कर लीजिए वापिस YouTube channel पर जाकर अपने banner को upload कीजिए अब इसमें सिरफ आखरी step बाकी है और वो है watermark यहाँ पर अपने logo को दुबारा upload कीजिए यह तमाम step मुकमल करने के बाद publish के button को hit कीजिए आपका channel त्यार हो चुका है लेकिन अब सवाल यह है कि आपने अपना news content कैसे त्यार करना है अगली वीडियो में हम आपको ना सिरफ news source का बताएंगे बलके anchor को कैसे त्यार करना है उसका background क्या होगा और उसको कैसे publish करना है यह सारे तरीके जानने के लिए आप हमारे YouTube channel को subscribe कीजिए और हमारी अगली वीडियो में देखिए कि कैसे तीन स्टेप में आप ना सिर्फ news त्लाश कर सकते हैं बलके news anchor और background के जरीए आप इसे play भी कर सकते हैं कराची से रावल पिंडी जाने वाली हजारा एक्स्प्रिस की पाँच बूगिया नवाब पशा के करीब पट्री से उतर गई